Student chapter fifth है अंडरस्टैंडिंग एलिमेंट्री शेप्स शेप्स को जानना। पहला टॉपिक है measuring line segment line segment क्या होता है? लाइन का पार्ट जिसके दो फिक्स पॉइंट होते हैं, है ना? यहाँ पे ए बी एक लाइन सेगमेंट है और इसे मेजर किया जा सकता है क्योंकि ये फिक्स्ड है है ना? ये दोनों तरफ़ से इनफाइनाइटली एक्सटेंड नहीं हो रही है है ना? ये यहाँ पे इसको क्या कर दिया? स्टॉप कर दिया। यहाँ पे भी इसको क्या कर दिया? स्टॉप यानी फिक्स कर दिया। तो ए बी मैंने बनाई हुई है आपके लिए टू सेंटीमीटर अब ये टू क्या है है ना? ये टू इस लाइन की लेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है। The measure of each line segment is a unique number ये एक यूनिक नंबर होता है जिसे हम बोलते हैं लेंथ है ना? अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की कंपैरिजन बाय ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेशन बस एक देखना और बता देना कौन सी बड़ी लाइन है, कौन सी छोटी। लेकिन आप उसकी लेंथ नहीं बता पाओगे। देखो, जैसे आपने यहाँ देखा ए बी छोटी दिख रही है आपको सी डी से, आपने कह दिया कि सी डी लाइन क्या है, आपके बड़ी है। सी डी लाइन सेगमेंट बड़ी है किससे? ए बी लाइन सेगमेंट से, है ना? बस इतना सा कह दिया आपने। But you cannot always be sure about your usual judgement but आप है ना इसको देख के आप एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि भाई ये लाइन आपने जो बताई है बड़ी छोटी, ये सही है या गलत है। जैसे यहाँ पे आपको दिया हुआ है, यहाँ पे ना एकदम से देख के नहीं बता सकते कि कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी। दोनों ही दिखने में क्या लग रहा है, आपको बराबर नजर आ रही है। लेकिन जब आप इसको स्केल या अदर इंस्ट्रूमेंट से मेज़र करोगे तब आपको पता लगेगा कि कौन सी लाइन बड़ी है कौन सी छोटी। क्यों? क्योंकि आपको स्केल या अदर इंस्ट्रूमेंट से मेज़र करके आपको इनकी लेंथ पता लग जाएगी। तो ऑब्जर्वेशन में मेथड में क्या हो रहा है, आपको लेंथ नहीं पता लग रही, बस आप देख के बस बता रहे हो कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी। तो ये इसका डीमेरिट है, डिसएडवांटेज है ऑब्जर्वेशन मेथड का। तो फिर नेक्स्ट मेथड क्या है, ट्रेसिंग। ट्रेसिंग में क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे ट्रेस पेपर पे, है ना। मान लीजिए ये लाइन ड्रॉ करिए आपने ए बी। अब एक दूसरी लाइन है जिसको आपको क्या करना है, मेजर करना है, जिसका नेम है सी डी। आपने क्या किया, वो ट्रेस पेपर पे छपी हुई ए बी लाइन इसके ऊपर रखी और आपने बता दिया कि भाई ये लाइन है ना, जिसको आप मेज़र कर रहे हो इसकी लेंथ इतनी है। क्योंकि मान लीजिए आपने ये ड्रॉ करी थी फाइव सेंटीमीटर की ट्रेस पेपर पे और आपने इस पे रखा और आपको पता लग जाएगा कि भाई कितनी लंबी लाइन है, ठीक है। सो ये ट्रेसिंग मेथड कहलाता है। लेकिन इस तरह का कंपैरिजन ट्रेसिंग के थ्रू कर रहे हैं हम, ये भी एग्जैक्ट नहीं होता, ठीक है। इसकी एक्यूरेसी भी आपकी तभी होगी जब आपको है ना क्या होगा, लेंथ पता हो दूसरी लाइन की भी। क्योंकि अभी तो आपने क्या किया, इसकी लेंथ तो आपको पता थी लेकिन इसकी लेंथ थोड़ी पता लग पाई। आपने तो बस ये किया, इस पे रखा ट्रेस की हुई लाइन को और आपने ये बताया कि ये लाइन बड़ी है ट्रेस करी हुई और ये इसके कंपैरिजन में छोटी है।
ठीक है, या जिस पे ट्रेस कर रहे हो जिस लाइन पे वो बड़ी है और ये लाइन जिसको ट्रेस कराया जा रहा है वो छोटी है, बस इतना सा बता सकते हो। तो ये भी एग्जैक्ट मेथड नहीं है। अब एग्जैक्ट मेथड क्या है? Comparison using ruler and divider. Ruler क्या होता है? आपका स्केल, ठीक है, ये ruler is a straight as thin strip of plastic और सम मेटल, या तो मेटल का आएगा या वुड का आएगा या प्लास्टिक का। और ये आपका जो रूलर है ये आपके डिवाइड होता है 15 पार्ट्स के अंदर। देखो 15 पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है। ये एक पार्ट, हर एक पार्ट 1 सेंटीमीटर को, देखो सेंटीमीटर लिखा हुआ है, है ना, और ये 1 सेंटीमीटर का जो पार्ट है आपका, ये, ये 10 छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड है। हर एक पार्ट 1 एम एम को रिप्रेजेंट कर रहा है। Okay, so each of these 15 part is of length 1 centimetre. हर एक पार्ट 1 सेंटीमीटर का होता है। फिर इनको फिर से 10 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं सब पार्ट में, और हर एक छोटा पार्ट 1 एम एम को रिप्रेजेंट करता है। Divider, divider has 2 hinge arm, ठीक है, ये दो आर्म, ये डिवाइडर है आपके सामने, ये देखिए डिवाइडर है, इसके दो आर्म होते हैं जो एक साथ जुड़े हुए होते हैं, ये देखिए हिंज करे हुए है ना। Each arm has pointed metallic end, pointed metallic end है। The distance between the two end can be increase और डिक्रीज रिक्वायर्ड। भाई रिक्वायर्ड के अकॉर्डिंग से आप इसको बढ़ा घटा सकते हो डिस्टेंस इन दोनों लेग्स के बीच में, इनको लेग्स बोलते हैं। ओके, ये लेग्स हैं, तो इनके थ्रू हम मेजर करेंगे लाइन सेगमेंट को। अब देखिए स्केल से कैसे मेजर करते हैं किसी भी लाइन को। देखिए एक लाइन बनी हुई ए बी, आपने क्या किया, स्केल की जो जीरो रीडिंग है, ठीक है, स्केल की जीरो रीडिंग यानी ये, इसे रख दिया पहले पॉइंट पे रख दिया, और बी पॉइंट पे स्केल की जो भी रीडिंग आ रही है वो आपकी है ना लेंथ बता देगी लाइन की। तो देखो बी पे कौन सी नंबर आ रहा है, 7, यानी इस लाइन की लेंथ कितनी है, लंबाई कितनी है, 7। तो ये जो आपने ना मेजरमेंट किया स्केल की हेल्प से, ये एग्जैक्ट है, मतलब क्योंकि आपको नंबर की फॉर्म में लेंथ मिली है लाइन की, यहाँ ये नहीं मिला कि भाई बड़ा है या छोटी लाइन है, यहाँ एग्जैक्टली आपको वैल्यू पता लगी है, तो ये एग्जैक्ट मेथड है। सबसे पहले आपको एक पॉइंट पे ज़ीरो रखना है स्केल का, और दूसरे पॉइंट पे जो भी नंबर आ रहा है उसको रीड करना है, ठीक है, और वही आपकी क्या होगी, लाइन की लेंथ होगी। अब है बच्चों डिवाइडर से हम कैसे मेजरमेंट करेंगे। तो देखो मैंने एक लाइन बनाई हुई ऐसी, तो इसकी लेंथ मुझे नहीं पता, तो मैं क्या करूँगा, एक शार्प पॉइंट को रखूँगा ए पॉइंट पे और इसे ओपन करता जाऊँगा, कहाँ पे, कहाँ तक ओपन करूँगा, जब तक ये बी तक नहीं आ जाता, ठीक है। तो ये मेरा बी पे आ गया है ये, तो इतना ये दोनों लेग के बीच की गैप आ गई। अभी इस गैप को कैसे मेज़र करूँ, इसे रखूँगा मैं एक पॉइंट को तो ज़ीरो पे और दूसरे पॉइंट को है ना। जहाँ पे भी रीडिंग आ रही है, देखो अभी मेरी रीडिंग कहाँ आ रही है, मेरी रीडिंग आ रही है इस फोर के बाद भी छोटे छोटे डिवीज़न है, कितने हैं, वन टू थ्री फोर। तो मेरे जो लाइन की लेंथ आई है वो कितनी आ गई, फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर। फोर तो पूरे पूरे डिवीज़न आ रहे थे, है ना, और आगे भी छोटे डिवीज़न थे। तो देखो आगे का मतलब है point one, point two, point three, क्योंकि छोटा जो डिवीज़न है वो वन एम एम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब वन एम एम को आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो वो आ जाएगा पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर आ गई। सबसे पहले क्या किया, लाइन के एक पॉइंट पे एक एंड रखा और दूसरे पे दूसरा, फिर स्केल पे एक पॉइंट जो था वो ज़ीरो पे रखा और दूसरा आपकी रीडिंग बताएगा, लेंथ बताएगा इस लाइन की। तो ये मेजरमेंट करने का ये जो तरीका है ये भी क्या है, एग्जैक्ट तरीका है।